कुत्तों के झुंड के हमले में मारी गई तीन साल की बच्ची की मौत के मामले में ह्यूमन राइट्स कमीशन ने जिला प्रशासन हमीरपुर और नगर परिषद को नोटिस जारी किया है। मामले में मानवाधिकार आयोग ने जवाब तलब करते हुए इस घटना के कारणों और घटना के बाद उठाए गए प्रभावी कदम का विवरण मांगा है। नगर परिषद हमीरपुर के वार्ड नंबर आठ में तीन साल की मासूम किरण को लावारिस कुत्तों के झुंड ने घर के आँगन से उठाकर मौत के घाट उतार दिया था। इस मासूम बच्ची की बेहद ही दर्दनाक मौत हुई थी और हड्डियाँ तक चटक दी थी। दिल को दहला देने वाले इस घटना के बाद प्रशासन की तरफ से परिवार को फौरी राहत देने में तीन दिन का वक्त लगा दिया गया था। अब इस मामले में ह्यूमन राइट्स कमीशन की तरफ से जिला प्रशासन और नगर परिषद हमीरपुर को फटकार लगाते हुए जवाब तलब किया गया है। इस घटना के बाद जिला प्रशासन की तरफ से भी जमीनी स्तर पर अभी तक कोई कदम नहीं उठाए गए और ना ही विभिन्न विभागों की कोई संयुक्त बैठक अभी तक हो पाई है। नगर परिषद हमीरपुर की मासिक बैठक में इस मसले के समाधान को लेकर जरूर चर्चा की गई, लेकिन प्रशासनिक और विभागीय स्तर पर अधिकारियों की भूमिका सवालों में ही है। ऐसे में ह्यूमन राइट्स कमीशन की तरफ से जारी किया गया ये नोटिस किसी फटकार से कम नहीं है। बताया जा रहा है कि घटना के कारणों और इस बाबत उठाए गए जरूरी कदमों का ब्यौरा ह्यूमन राइट्स कमीशन ने तलब किया है। साथ ही ये भी जानकारी मांगी गई है कि प्रभावित परिवार को क्या राहत दी गई है। विदित है कि इस घटना के बाद जिला प्रशासन और संबंधित विभागों के बड़े अधिकारी मौके पर नहीं पहुँचे थे और महज पटवारी के माध्यम से 5000 की राहत राशि परिवार को घटना के तीसरे दिन दी गई थी। इन तमाम विभागीय और प्रशासनिक कोताही की वजह से ह्यूमन राइट्स कमीशन ने यह नोटिस जारी किया है। नगर परिषद हमीरपुर के कार्यकारी अधिकारी अक्षित गुप्ता का कहना है कि ह्यूमन राइट्स कमीशन की तरफ से जिला प्रशासन और नगर परिषद हमीरपुर को नोटिस जारी किया गया है। हादसे के कारण की वजह पूछी गई है। उन्होंने कहा कि लावारिस कुत्तों की समस्या से निपटने के लिए प्रभावी कदम उठाने के प्रयास किए गए हैं। कुत्तों की नसबंदी करने के कार्य भी किया जाएगा और जल्द ही इसके नतीजे भी सामने होंगे। एक या दो हफ्ते के अंदर इस कार्य को जमीनी स्तर पर शुरू कर दिया जाएगा।
आपको शायद ज्ञात होगा कि पीछे एक दो वर्षीय लड़की की मृत्यु हुई थी डॉग बाइट के कारण। तो अभी मानवाधिकार ने उससे जवाब मांगा है कि क्या कारण रहे और उसका भी हमने जवाब देना है। तो यही है फिलहाल मानवाधिकार से। अभी इसमें हम जल्दी कार्रवाई करने वाले हैं। इसमें शहर में कुत्तों की जो भी स्टरलाइजेशन और वैक्सीनेशन के लिए कार्रवाई नगर परिषद ने शुरू कर दी है और आने वाले आपको एक दो हफ्तों में इसकी कार्रवाई का नतीजा भी आपके सामने आ जाएगा।
हमीरपुर से अरविंद सिंह की रिपोर्ट।